हलो और वेलकम टू एंकर डिश्टिल पॉइंट सो गाईज कैसे हैं आप सभी मैं हून रहीम खान आप देख रहे हैं आपका अपने एडूप चैनल एंकर डिश्टिल पॉइंट गाईज आपका भाई आपके लिए एक आज बड़ी जबरतस्तोरी फाइनेस कंपेन लेकर रहा चीहां गाईज आपने बिल्कुल सही सुना 25 रुपे टेक का लोन आपको यहाँ पर मिल जाएगा बिना किसी परेशानी के तो कैसे अगर आप लेना चाहती है लोन इस वीडियो को आपने लाइक करना होगा अगर आपने भी देक मेरे चैल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे छोड़ सी रिक्वेस्ट है जो नीचे आपको रेड़ कलका सब्सक्राइब का बटन दिखाए रहा है उसको प्रेस करने के बाद बैल एक अजिरू दबा देना ताकि आपको निवीडियो कोटिफिकेसन मिलता रहे तो चले गाइस देखते हैं कौन सी हो कंपणी जहाँ पर आप ले सकते हैं 75,000 पर से लेकर 25,000 रुपे तेक का emergency loan चले शुरू करते हैं तो गईस अगर आप लेना चाहते हैं घर बैटे 75,000 पर से लेकर 25,000 रुपे तेक का emergency loan बहुत ही कम documents और बहुत ही कम interest पर एक link में description में रखा है जैसे आप उसी link पर click करेंगे आपके सामने एक website open हो जाएगी जिसका नाम है tata capital.com जी हाँ guys मैं बात कर रहा हूँ tata capital की tata capital का नाम सुनते ही आपको समझ आ गया होगा वाकि एक trusted finance company है यहाँ पर आप ले सकते हैं 50,000 पिसे लेकर 25,000 रुपे तेक का loan बहुत ही कम interest पर अगर आप देखेंगे अभी इस screen पर मैंने यहाँ पर tata capital की official website open कर रखे है और website open होना की बाद interface आपको ऐसा दिखाए देगा जैसा अभी आपको उपर दिखाए दे रहा है सबसे पहले आपको यहाँ पर home loan apply करने का एक offer दिखाए दे रहा है यहाँ पर आपके लिए कुछ offer चल रहे हैं आप यहाँ पर loan apply कर सकते हैं अगर आप home loan लेना चाहते हैं लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर personal loan की आप कैसे ले सकते हैं यहाँ पर personal loan आज आप इस video के अंदर देखने वाले हैं नीचे अगर आप देखेंगे आपको यहाँ पर आपको 100 more में click करेंगे दिखाओ तो यहाँ पर आपको बहुत सारे loan मिल जाएंगे जैसे personal loan हो गया home loan हो करते हैं लेकिन मैं बात कर रहा हूं कि वहाँ पर personal loan की तो आप यहाँ पर personal loan अप्लाइगर करते हैं तो simply आपने personal loan लेने के लिए personal loan पर click करना होगा जैसे आप personal loan पर click करेंगे जो page आपके सामने open होगा वो कुछ इस तरीके से होने वाला है सबसे उपर आपको यहाँ पर EMI calculator दिखाए दे रहा है देख गाइस मेरे पास काफी comments यह से आते हैं जिसके अंदर मुझे बोलते हैं कि हमें बता देजिए हम लेना चाहते हैं 2,00,000 रुपे का loan हमारी EMI कितनी होगी कोई बोलता हम लेना चाहते हैं 50,000 रुपे का loan हमारी EMI कितनी होगी इसी तरह की comments जो 10.99% per annum के interest पर यान 24 महने के लिए तो आपकी EMI यहाँ पर होगी 4660 रुपे अगर आप अपनी मर्जी से loan amount को बढ़ाना चाहते हैं तो plus minus करके यहाँ पर अपनी loan amount को घटा बढ़ा सकते हैं उसी साथ से आपको पता चाहिए कि आपकी loan EMI कितनी होगी जब आपको यहाँ प अपर दो तरीके से loan apply कर सकते हैं एक है थोड़ा hard तरीका एक है थोड़ा आसान तरीका आसान तरीका सबसे पहले आपको बता देता हूँ देगाई आपको यहाँ पर apply on WhatsApp का एक टैप दिखाए दे रहा है आपने apply on WhatsApp पर क्लिक करना है आप directly WhatsApp पर पहुँच जाएंगे WhatsApp पर ज एक बंघंगे आपको उफर है Loan के अप left apply कर लीजिए यह इसका एक आसान तरीका है loan अपको online loan apply करना नहीं आता है अगर आप online loan Bernard करना जानते वह अपको करना आग difference online loan के लिए अपने पर से जरूरा से प्लाइब करना चाहंते है पहले एस तरी की जरुत क्होंने पर से लौन के लिए apply कर सकते हैं आपको यहाँ पर मिल जाता है कि एवल 10.99% पर दिश्ट से start जाएगा आपका इंट्रस्ट 25 रुपे तक का लौन आपको यहाँ पर मिल सकता है और यह लौन आपको मिल सकता है 6 साल तक के लिए 6 आपको यहाँ पर लौन मिलेगा कि features के अगर हम बात करें यहाँ पर इने detail ने बता रहें का बहुत 75,000 से लेकर 25,000,000 तक का loan आप ले सकते हैं 6 साल के लिए आपको लोन मिलेगा और 10.9% पर नम से आपको इंटरस नहीं आपको इन पर स्टार्ट हो जाएगा multi-purpose loan आपको यहाँ पर मिलेगा किस तरह के loan आपको इहाँ पर मिलेगा तो और आपको यहाँ पर साफसा बता रहे हो उपर आप दे सकते हैं medical loan ले सकते हैं home renovation loan ले सकते हैं जुके से लोन आप यहाँ पर ले सकते हैं आपको यहां पर जो है personal loan मिलता है अगर आप एक saligner individual है students है या फिर आप retired individual है आपको यहां पर loan मिल जाएगा यहां पर guys जुन्होंने step-by-step बता रखा कैसे आप loan के लिए apply कर सकते हैं total यहां पर जो है आपको 6 step में loan मिल जाएगा कैसे मिलेगा आगे आपको बताऊंगा पहले आज आन लेते हैं यहाँ पर documents आपको क्या दिन होंगे loan लेने के लिए सबसे पहले उन्हें बता रखा eligibility क्या आप eligible है लोल लेने के लिए या नहीं है आपको यहाँ पर अपनी eligibility जरूर चेक करनी होगे eligibility check करने के लिए यहाँ पर यह बोल ले कि आपकी जो उम्र है 22,000 साल के बीच होनी चाहिए 15,000 मेना आपकी income होनी चाहिए एक साल का work experience आपको कम से कम होना चाहिए अगर आप एक salaried individual है तो अगर आप एक self-employment है याँ आपका खुद का business है तो आपकी जो income है 15,000 मेना कम से कम होनी चाहिए 22,000 साल के बीच होनी चाहिए और आपको बिजनिस से कम से कम से कम एक साल पुराना होने चाहिए document जो उनको चाहिए और उनको चाहिए और यहाँ पर बता रहे का भाई photo identity proof में आपको यहाँ पर जो documents देने हैं अधार कार्ड, pen card, driving lessons वो टरेडिकार्ड में आपको भी दे सकते हैं income proof में आपको यहाँ पर जब bank statement देने होगी ठीक है एड़स proof documents आपको यहाँ पर देने होगा जैसे electricity bill हो गया phone bill हो गया इस तरह के दे सकते हैं employment certificate आपको यहाँ पर देना होगा यह document आपको यहाँ पर देने होंगे पहले अपनापना ज़रूर चेक करेंगे न उसके बाद लोन अपलाई करना कैसे लोन अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर ही बोली बैं, अगर अगर आपको यहाँ अलग त्रइक सी detail fill करनी होगी, अगर आप अग्जिस् muffiner to अपको यहाँ पर अलग तरिक सी detail fill करनी होगी, लेकिन हमें एक नए customer तो आपको यहाँ पर new customer पर click कहने के बाद mobile number अपने डालना होगा, mobile number को verify करना होगा, बता रखा है कि पहले आपको जो information देनी है जो मैंने आपको बता है वो देनी होगी यानि पैन कार्ड की detail अपना mobile नमर वगरा देना होगा second step के अंदर guys आपको यहाँ पर कितने loan की जरूत है वो आपको बताना होगा जितने loan की आपको जरूत है आगेगे इस step आपको complete करने उसके बाद personal information, employment information, document submit करने होगा जैसे आप documents आपको submit करेंगे इंस टेंट लिए आपको loan के लिए offer मिलेगा अगर आपको loan के लिए offer मिलता तो guys उसके बाद आपको यहाँ पर जो है क्या करना होगा e-mandate करना होगा यानि आपके जो installment है automatically आपके bank account से कटती चले जाए वो आपको यहाँ पर करना होगा ठीक है उसके बाद guys आपको additional facility यहाँ पर मिलेगी यानि कुछ insurance बगरा भी आपको यहाँ पर मिलेंगे और last day में आपको e-sign agreement करने के बाद आपके bank account के अंदर आपको मिल जाएगी 6 step के अंदर यानि केवल 6 step में आप यहाँ पर loan के लिए apply कर सकते हैं देख guys मुझे loan नहीं चाहिए मैं तो केवल आपको information दे रहा हूँ कि भाई आप जो है अगर लेना चाहते है loan Tata Capital से loan apply कर सकते है अगर आपको वीडियो चले के तो लाइक करते हैं अगर आप चाहते हैं फिर भी complete video आपको मैं बना कर दिखाऊं तो भाई अलगसे कमेंट से उसे बोल दीजेए अलगसे वीडियो बना दुगा तो गाज यह दी वीडियो टाटा Capital पर आप लेना चाहते है घर पे टे लोन के और 6 स्टेफ में ले सकते हैं 25 लाग उर्पे तक का लोन बहुती कम डोक्मेंट्स पर बहुती कम इंट्रस पर तो चले गाज मिलते हैं अगर लगी ने वीडियो साथ आखिल भीजिता है यह वी